ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕਮਲਜੀਤ ਵੀਰ ਦੇ ਰਾਖੀ ਬੰਨ੍ਹਣ ਲਈ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਆਈਆਂ ਔਰ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਇਹ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਟੋਕਾਲ ਦੇ ਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਭਾਰਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹਨ, ਉਹ ਘਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਹੀ, ਮੈਂ ਇਹੋ ਹੀ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਇੱਕ ਫੌਜੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਾ ਸੋਚਿਆ ਜਾਏ ਕਿ ਉਹ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜਾਂ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ। ਹਿੱਕ 'ਚ ਗੋਲੀ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਆ। ਸਾਡੀ ਭਾਰਤ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਆਵਾਮ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹ ਭਾਰਤ ਦੀ ਆਰਮੀ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਗਰਵ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਔਰ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਚੈਨ ਦੀ ਨੀਂਦ ਸੌਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ।
हमारे फौजी भाइयों को नमन करते हैं और देश की जो भी हमारी फोर्सेस हैं, वो चाहे आर्मी हो, सेना हो और बी एस एफ हो या पैरामिलिट्री फोर्सेस भी हो, जो इन देश के लिए, हम सबकी सुरक्षा के लिए जो काम कर रहे हैं, सच माने तो इन भाइयों की बदौलत ही हमारे घर की दिवाली की खुशियां हैं और हमारे घरों की होलियां हैं। हमें ये बिल्कुल नहीं भूलना है कि इनकी शहादतों की वजह से ही ये देश इतनी कर्मठता से टिका है और इन्हें भूल जाना तो ये कायरों का काम होगा। हम सब मिलकर इन्हें सैल्यूट करते हैं और नमन करते हैं। हमारे देश के हर एक इंसान के अंदर इस सम्मान को जागृत करना मातृशक्ति संगठन का काम है, जो हम कर रहे हैं। और वास्तव में इस कर्ज को कोई हिंदुस्तानी नहीं उतार सकता, क्योंकि हर माँ का कलेजा यही कहता है कि जिस दिन तू शहीद हुआ उस रात ना जाने कैसे तेरी माँ सोई होगी, लेकिन इतना तो तय है तेरे सीने में लगने वाली गोली भी सौ सौ बार रोई होगी, सौ सौ बार रोई होगी। जय हिंद, जय भारत।
ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਸਰਹੱਦ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਬਲੀ ਚੌਂਕੀ ਹੈਗੀ ਆ ਬੀ ਐਸ ਐਫ ਦੀ, ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕਮਲਜੀਤ ਵੀਰ ਦੇ ਰਾਖੀ ਬੰਨ੍ਹਣ ਲਈ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਆਈਆਂ ਔਰ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਇਹ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਟੋਕਾਲ ਦੇ ਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਇਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇਹ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਭਾਰਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹਨ, ਉਹ ਘਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਹੀ, ਮੈਂ ਇਹੋ ਹੀ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਇੱਕ ਫੌਜੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਾ ਸੋਚਿਆ ਜਾਏ ਕਿ ਉਹ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜਾਂ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਸਰਹੱਦਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਫੌਜ ਦੇ ਨਾਲ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਤੋਂ ਖੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਔਰ ਇਹ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਕੋਈ ਮਾੜੀ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਸਬਕ ਸਿੱਖ ਲੈਣ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀਰ ਹੈ ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਸਰਹੱਦਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਪਿੱਠ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾ ਸਕਦੇ। ਅਸੀਂ ਹਿੱਕ 'ਚ ਗੋਲੀ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਆ। ਸਾਡੀ ਭਾਰਤ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਆਵਾਮ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹ ਭਾਰਤ ਦੀ ਆਰਮੀ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਗਰਵ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਔਰ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਚੈਨ ਦੀ ਨੀਂਦ ਸੌਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਸੋ ਅੱਜ ਰੱਖੜੀ ਦੇ ਤਿਉਹਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਆਈਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਤੋਂ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਤਹਿ ਦਿਲ ਤੋਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਬੀਐਸਐਫ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਸਨਮਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੱਖੀ ਬੰਨ੍ਹੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਭੈਣ ਹੋਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਝਲਕ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹ ਦੂਰ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਜੈਸਾ ਇੱਥੇ ਮਾਹੌਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।
बमियाल सेक्टर की वो शहीद नायक कमलजीत सिंह पोस्ट सीमा सुरक्षा बल की भारत पाक सीमा की जीरो लाइन पर बनी ये पोस्ट, जहाँ पे स्मारक है एक ऐसे अमर बलिदानी का जिन्होंने चार दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाक युद्ध के दौरान अपना बलिदान देकर इस पोस्ट को बचाया, इस गांव सिंबल को बचाया और इसी समाधि पे उनका अंतिम संस्कार किया गया, क्योंकि अकेला रह गया था पोस्ट पे नायक कमलजीत सिंह। पाकिस्तानी सेना ने अपनी क्रूरता का परिचय देते हुए उनका सिर कलम कर दिया और पास ही एक बेरी का वृक्ष वहां पे टांग दिया और माथे पे एक स्लिप लगा दी कि पाकिस्तानी सेना का भारतीय सीमा सुरक्षा बल को एक नायाब तोहफा। एक बहुत बड़ा बलिदान, बहुत बड़ा त्याग। इकहत्तर के शहीद हुए, लेकिन आज भी इस पोस्ट की गरिमा बरकरार है, क्योंकि उनकी बहन अमृतपाल कौर, जिसने उन्नीस सौ बहत्तर में इस समाधि पर राखी बांधने का सिलसिला शुरू किया था, वो लगातार निरंतर दो हज़ार सोलह तक जारी रहा और पिछले अट्ठाईस वर्षों से शहीद सैनिक परिवार सुरक्षा परिषद भी उस बहन के साथ आकर इस समाधि पर राखी बांधती थी। लेकिन दो हज़ार सोलह को लंबी बीमारी के बाद उस बहन का निधन हो गया। लेकिन उनके निधन के तीन दिन पहले जब हॉस्पिटल में हमारी शहीद सैनिक परिवार सुरक्षा परिषद के लोग उनका हाल जानने गए तो उन्होंने हमसे वचन लिया कि मैं बचूंगी नहीं, लेकिन विक्की भैया ये परंपरा टूटनी नहीं चाहिए, मेरे मरने के बाद सबसे पहले मेरी अस्थियां इस समाधि पे लेके जाइए और हर राखी वाले दिन मेरे भाई की कलाई सूनी ना रहे। उस दिन के बाद शहीद सैनिक परिवार सुरक्षा परिषद हर राखी पे यहाँ पे आकर बॉर्डर की बहनों को साथ लेकर, सिंबल गांव की बेटियों को साथ लेकर इस समाधि पे राखी बांधते हैं, उस बहन की आखिरी इच्छा का पूरा करते हैं और इस अमरवीर को नमन करते हैं जिसकी पवित्र आत्मा यहाँ मौजूद है। और इस बार एक बहुत ही नायाब तोहफा सिवनी से आई है, मध्य प्रदेश से आई हमारी बहनों ने, मातृ शक्ति संगठन ने दिया, जो एक तड़प लेकर शहीदों के प्रति अपनी श्रद्धा लेकर आज इस पोस्ट पर पहुंचे हैं। आज उन बॉर्डर बेल्ट की बहनों के साथ मातृशक्ति संगठन की मेरी बहन सीमा चौहान और उनकी पूरी टीम ने इस पोस्ट पर आकर, इस समाधि पर राखी बांधकर एक अटूट बंधन का एक सबूत दिया। नम आंखों से अपने सीमा सुरक्षा बल के जो भाई हैं उनकी कलाई पर वो राखी बांधी। भाइयों ने कुछ उपहार देने चाहे, लेकिन बहनों ने कहा हमें सरहदों की रखवाली का वचन दीजिए। सो आज इस कार्यक्रम की गरिमा जो है हर साल बढ़ जाती है, क्योंकि राखी का त्यौहार बहुत ही पावन त्यौहार है। हर भाई को बहन की याद आती है।
कच्चे धागों की ये डोर जो दौड़े चले जाती है अपने भाई की कलाई पर राखी बांधे, लेकिन हज़ारों मील अपने घरों से ये दूर भाई आज के दिन इन बहनों से राखी बंधवा कर उन्हें अपने घर की याद जो है ताज़ा हो जाती है। एक बार फिर मैं इस वीर भूमि को नमन करता हूँ, इस अमर बलिदानी नायक कमलजीत सिंह को नमन करता हूँ, उस स्वर्गीय बहन को नमन करता हूँ अमरपाल कौर को, जिनके वचन को आज संस्था निभा रही है। उस सिवनी से आई हमारी मातृशक्ति संगठन की अपनी बहनों को नमन करता हूँ कि हज़ारों किलोमीटर दूर से चलकर आज इस पवित्र कार्यक्रम का, इस पवित्र बंधन को उन्होंने निभाया है। मैं इनका भी आभार व्यक्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।